पूरे देश में 75 वे गरतंतर दिवस की धूम मची हुई है राजधाने दिल्ली में कडाके की ठंड भी पड़ रही है ऐसे में शुकरवार को दिल्ली की विज़चौक से लाल के लिए तक परेट की जाएगी लेकिन दिल्ली वालों को सरफ ठंड का ही नहीं बलकि एक और मुस सुबह साड़े आठ बजे तक सिर्फ 400 मीटर तक ही दायरे में देख मिलेगा इसके बाद दरशिता के सरसुधर कर 1500 मीटर तक पहुंच सकता है यानि कि दिल्ली में कोहरी का कोहराम देखने को मिलेगा मौसम विभाग के मताबिक दिल्ली में आज जाने शुकरवार को नियु सुद्ली परत के बने रहने की प्रात में कारणों से एक है सक्रिय पश्च में विभोख्ष मौसम प्रडालियों की अनुपस्ट थी भूमधि सागरी शेत्र में उत्पन होती है और उत्तर पश्च में भारत में बेमौसम वर्शा लाती है आमतोर पर इन महीनों के दौरान पांस से साथ पश्च में विभोख्ष इस शेत्र को प्रभावित करते हैं इसमें कहा गया है कि इस शेत्र में इस सर्दी में अब तक कोई मजबूत पश्च में विभोख्ष नहीं देखा गया है लेकिन अब तक दो पश्च में विभोख्ष ने देश को प्रभावित किया है एक दिसम्मर में और दूसरा जनवरी में लेकिन उनका प्रभाव गुजरात उत्रे महारास्ट पूर विराजस्थान और मध्य प्रदेश तक ही सीमत रहा कोहरे की दिर्मान के लिए तीन स्थितियों की अवशक्ता होती है कोहरा निम्नस्तरिय हवाएं नमी और राद भर की थंडग तेज हवा और वर्षा की विशेशता वाले मजबूत पश्चमी विभोक्ष इन स्थितियों को बाधित करते हैं अब एक लिफ लालत नहीं जल्द वापस आएंगे तमाम जानकारियों के साथ पने रहे हैं खबर पर